हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? कैसे हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स? होप सब अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे, खुश होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे और सभी की लाइफ में खुशियाँ रहें, सभी की लाइफ हैप्पी रहे। इसलिए आज हम देख रहे हैं कि ये Full Moon का जो पोर्टल है जो ओपन हो गया है, ये आपके लिए आपके जीवन में कौन से बड़े बदलाव ला रहा है, कौन सी ब्लेसिंग्स ला रहा है, आपकी लाइफ में कौन सी खुशियाँ ला रहा है। जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, बट जब भी पॉजिटिव रीडिंग होती है, I pray to God, I pray to universe कि ये पॉजिटिविटी आपकी लाइफ से ज़रूर मैच करे और आपकी लाइफ में ऐसे कुछ बड़े बदलाव ईश्वर ज़रूर करे। अगर आप कोई रीडिंग लेना चाहते हैं, कोई क्लास लेना चाहते हैं या किसी तरह का और सजेशन चाहते हैं तो नीचे नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Please WhatsApp only, calls pick नहीं हो पाती हैं। इसके अलावा हमारा कोई नंबर नहीं है और ना इसके अलावा किसी और तरह से आप लोगों से कनेक्ट किया जाता है। तो फोकस बनाइए और सोशल मीडिया स्कैमर्स से बच के भी रहिए। जब भी आपको personal reading लेनी है, आपको खुद को इस नंबर पे कांटेक्ट किया जाएगा। कोई इनबॉक्स कमेंट, कोई पर्सनल मेल, कोई रीडिंग करा लो हम आपके बारे में बताएंगे, ऐसी चीज़ें हमारी तरफ से नहीं होती हैं। तो प्लीज़ किसी भी तरह के स्कैम में ना फंसे। एक नंबर है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या मेल आईडी है, सिर्फ आप उस पर कांटेक्ट करके ही अपनी रीडिंग बुक कराएं। चलिए तो देख लेते हैं Full Moon आपके लिए क्या कह रहा है, कौन सी एनर्जीज होने वाली हैं। ओके, वाह, okay okay okay, hmm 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 four number awareness. Full moon आपके जीवन में क्या बदलाव ला रहा है? आ, सबसे पहले एग्जिस्टेंस की एनर्जी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कुछ लोगों के अस्तित्व पे जो सवाल उठ रहे थे, कुछ लोगों की एग्जिस्टेंस पे जो सवाल उठ रहे थे या आप स्पिरिचुअल बेस पे आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, मुझे यहाँ पे आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ होती नज़र आ रही है। सेकेंडली, जो आपकी लाइफ में अलोननेस थी या आपकी लाइफ में कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे, कुछ प्रश्न थे आपके जीवन में जिसका आंसर आपको नहीं मिल पा रहा था, तो यहाँ पे उन क्वेश्चंस का आंसर भी आपको मिलता नज़र आ रहा है। अवेयरनेस सबसे आ, आ, इस Full Moon पे क्या होने वाला है, आपकी जो अंतरात्मा है, है ना, अंतरात्मा जो आ, कहीं ना कहीं कनेक्टेड है डिवाइन से, यूनिवर्स से। आ, आपके पास्ट के एक्सपीरियंस कितने अच्छे रहे हैं, कितने बुरे रहे हैं, कोई मैटर नहीं करता, लेकिन यहाँ पे बदलाव क्या आ रहा है जो आप रियलिटी में अपनी लाइफ में नहीं समझ पा रहे थे, जिसका जवाब आपको डिवाइन से चाहिए था। तो यहाँ हंड्रेड परसेंट कुछ एडवेंचरस आपकी लाइफ में होने जा रहा है जिसकी कल्पना भी कभी आपने नहीं की होगी। कुछ ऐसा बदलाव, कुछ सडन चेंज।
किसी व्यक्ति का चेहरा, किसी रिलेशनशिप की सच्चाई, मतलब या कोई बिजनेस जिस जो आप करना चाह रहे थे ग्रो नहीं हो पा रहा था ना, तो उसका रूट कॉज यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना जो रूट कॉज नहीं पता चल रहा था, है ना। मैं डिवाइन से बहुत कनेक्टेड हूँ, मुझे इंट्यूशंस आ रही थी, आ, मैं समझ रहा था या मैं समझ रही थी, बट एग्जैक्टली मेरे सामने खुल के चीज़ें नहीं आ रही थी। तो यहाँ पे आप अपनी लाइफ में कुछ ऐसा एक्सपीरियंस करने जा रहे हैं जिससे आपके पुराने जितने भी क्वेश्चंस हैं या जो आपकी लाइफ में कॉम्प्लिकेशन चल रही थी, वो यहाँ पे आपको एक परिवर्तन देंगी, आपके जीवन का नज़रिया बदल देंगी, आपको राइट डायरेक्शन देंगी। जो लोग अलोननेस की फीलिंग कुछ करेंगे, कुछ मूड स्विंग्स होंगे, या पर्टिकुलर आप अपने गोल की तरफ प्रोएक्टिव नहीं हो पाएंगे, अपने गोल को नहीं समझ पाएंगे, थोड़ा सा मूड आपका लो रहेगा, ऐसे लोगों के लिए यहाँ पे एक मैसेज है कि अपने आ, क्या कहते हैं शब्दों को, है ना, तोल मोल के बोले। यहाँ पे थोड़ा सा कम्युनिकेशन चैलेंजेस मुझे नज़र आ रहे हैं, यानी कि यहाँ पे आपके साथ ऐसा हो सकता है कि आप कहना कुछ चाह रहे हैं और उसका मतलब कुछ और निकाला जाए, या आपके शब्दों को तोड़ मरोड़ करके आपके शब्दों को ही नेगेटिव वे में प्रेजेंट किया जाए, जिसकी वजह से आपका मूड और ज़्यादा स्विंग हो या और ज़्यादा आप हाइपर फील करें या थोड़ा सा डिप्रेशन की एनर्जी में चले जाएं। तो आपको अपने इमोशंस पे यहाँ पे कंट्रोल रखना है, अपनी भावनाओं पे कंट्रोल रखना है, अपने अनुभवों को थोड़ा सा साइड रख दीजिएगा। स्पेशली ये फाइव डेज़ का पोर्टल है, तो जब ये आपको वीडियो मिलेगी उससे पाँच दिन यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ट्वेंटी सिक्स तक आपको अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखना है। पास्ट की मेमोरीज बार-बार निकल के आएंगी क्योंकि एक्सपीरियंसिंग का कार्ड है, आपके पास्ट के अनुभव बार-बार निकल के आएंगे, आपको पास्ट की बातें बहुत याद आएंगी ना, आपको ऐसा लगेगा कि इस व्यक्ति ने मेरे जीवन में ऐसा नहीं किया होता तो आज मेरी यहाँ पे ये सिचुएशन नहीं होती। यहाँ पे बेस्ट आपके लिए सजेशन है कि पास्ट को बिल्कुल साइड रख दीजिए। आपके जीवन में जो भी घटा है, देखिए कई बार ना ये डेस्टिनी भी होती है ना, आपकी आपके जीवन में जो घट रहा है ये हम अपने पास्ट से भी लेके आते हैं। हाँ, थोड़ा सा अकेलापन है और ये ज़्यादा हो गया है क्योंकि आपने ट्रस्ट गलत लोगों पे किया है। बट अब आपको यहाँ पे ये जो पोर्टल्स होते हैं ना, ये manifestation के लिए भी बेस्ट होते हैं और यहाँ पे हमारे इमोशंस भी बहुत ज़्यादा हाई होते हैं, तो आपको इसका यूज़ करना है, है ना। पास्ट की बातें याद आ रही हैं, उनको let go करना है, लोगों को फॉरगिव करना है और जैसा आप अपनी लाइफ में चाहते हैं, जो आप अपना जीवन जीना चाहते हैं, उस चीज़ को मैनिफेस्ट करना है next five days, specially twenty fifth twenty six तक। ये पोर्टल ओपन रहेगा। अपने कम्युनिकेशन, अपनी लैंग्वेज पे, अपने इमोशंस पे, पास्ट की मेमोरीज पे बिल्कुल भी फोकस नहीं करना है, आगे बढ़ना है। पास्ट के एक्सपीरियंसेस आपको बार-बार कहेंगे ये बोल दो, ऐसे बोल दो, मुझे ऐसा कर देना चाहिए, नहीं, अपने इमोशंस पे बार-बार बोल रही हूँ कंट्रोल रखना है। चाहे आपको कितनी भी सच्चाई क्यों ना पता हो, चाहे आपको कुछ भी क्यों ना पता हो, फिर भी आपको अपने शब्दों की मर्यादा नहीं लांघनी है, है ना, क्योंकि ये कहीं ना कहीं फिर बाद में आपको हार्म करेगा, क्योंकि आपका नेचर नहीं है किसी का दिल दुखाने का। हाई वाइब्रेशंस होती हैं, इमोशंस बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं Full Moon, नो मून या न्यू मून पे, और उस चक्कर में आके ना हम लोग कुछ कर बैठते हैं, और जब हम कर बैठते हैं फिर हमें रास्ता नहीं मिलता, हम निकले कैसे, हम कैसे इस चीज़ को आ, हमसे गलती हो गई, हमें ऐसा नहीं कहना चाहिए था। रिग्रेट कौन लोग करते हैं? जिनके दिल में सच्चाई होती है। तो आप रिग्रेट वाली चीज़ में ना चले जाएं, इसलिए आपको इस आ, बात के लिए मैं बार-बार अलर्ट कर रही हूँ। रिग्रेट नहीं हो आपको, बाद में पाँच दिन बाद पता चला कि आपको रिग्रेट हो गया तो बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो जाएगी। तो अपने एक्सपीरियंस को संभाल के रखिए, जैसे ही ये फेज़ निकलेगा वापस आप अपनी लाइफ में आ जाएंगे, वापस आप आ, बल्कि मैनिफेस्ट कीजिए, है ना। आप, आपको जो भी अपने जीवन में बदलना है, लोग बदलने हैं, चीज़ें बदलनी हैं, बिजनेस अच्छा करना है, ये फाइव डेज़ आप मैनिफेस्ट कीजिए और उसके फिर फ्रूट देखिए, रिजल्ट देखिए। पूरे मंथ की manifestation एक तरफ और ये Full Moon, नो मून या न्यू मून की manifestation एक तरफ। देखिए, शांति बनाए रखनी है भाई जीवन में, चाहे कोई कुछ भी कर ले, कितना प्रोवोक कर ले, लोग प्रोवोक करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर Full Moon उन आपके लिए है तो Full Moon दुष्ट आत्माओं के लिए भी है, आपके जीवन में जो नेगेटिव लोग हैं उनके लिए भी है। प्रवोक करने की पूरी कोशिश की जाएगी, पूरा प्रोवोक किया जाएगा आपको, बट आपको नहीं करना है। थोड़ा सा हार्ड टाइम है, निकल जाएंगे पाँच दिनों में, सही manifestation कर लेंगे तो आगे का जो एटलीस्ट मैं आपको बताऊं, आपका जून ठीक चला जाएगा, है ना। आ, जो आप अपने जीवन में तलाश रहे थे, जो आप अपने जीवन में पाना चाह रहे थे बहुत लंबे टाइम से, स्पेशली पास्ट टू मंथ्स में जो आपने हिम्मत दिखाई है, पास्ट टू मंथ्स में आ, जो आपने क्षमता दिखाई है, आपने जहाँ पे भी हार्ड वर्क किया है, जहाँ पे आपने परिश्रम किया है, चाहे वो रिलेशनशिप में किया हो, चाहे वो फाइनेंशियली किया हो, चाहे आप किसी और परिस्थिति से जूझ रहे हैं, तो यहाँ पे शेयरिंग की एनर्जी ये कह रही है कि कोई आपके जीवन में ऐसा आएगा जो आपको उस परिस्थिति में, उस टफ टाइम से निकालने में हेल्प करेगा और आप इस टफ टाइम से निकल जाएंगे। आगे आना वाला टाइम आपके लिए आ, बहुत क्या है, फ्रूट देने वाला है। हाँ, एक कहीं कहीं पे क्योंकि मुझे करेज का कार्ड है तो ऐसा भी लग रहा है कि आप सोच विचार बहुत ज़्यादा करेंगे इस टाइम पे, है ना। आपका मन होगा कि आप एक कदम आगे बढ़ाएं, लेकिन फिर कहीं ना कहीं आप पीछे हट जाएंगे, फिर आपका मन होगा आगे बढ़ाएं, यानी कि आपका मन थोड़ा सा ना डिसीज़न लेने में प्रॉब्लम करेगा। तो अगर बहुत इम्पॉर्टेंट नहीं है इन पाँच दिनों में कोई डिसीज़न लेना, कोई बहुत बड़ी चीज़ है, छोटी-मोटी चीज़ की बात नहीं कर रही हूँ, अगर आप कोई अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं या कोई आ, मैरिज प्रपोज़ल आपके लिए है या कोई रिलेशनशिप में आ, पहले से प्रॉब्लम चल रही थी वो वापस आना चाहते हैं, यानी कि कुछ पास्ट से रिलेटेड चीज़ अगर आप अपने जीवन में सॉल्व करना चाहते हैं तो इन पाँच दिनों में स्टॉप कर दीजिएगा, क्योंकि जब भी हम emotional हों हमें बिल्कुल भी डिसीज़न नहीं लेना चाहिए। manifestation के थ्रू आपका वक्त बहुत ज़्यादा बदलता जा रहा है। जितना आप इस टाइम पे पॉजिटिव वाइब्स देंगे, जितना आप पॉजिटिव शेयर करेंगे, मल्टीपल टाइम्स होके, मिलियन टाइम्स होके आपके पास वापस आएगा, ध्यान रखिएगा। Full Moon में मैं हमेशा बोलती हूँ कुछ ना कुछ दान ज़रूर कीजिए, क्योंकि Full Moon का दान जो है आपके मन को मजबूत बनाता है, आपके धन को मजबूत बनाता है, आपको हेल्दी वेल्दी बनाता है। तो आप बाकी पूरे मंथ कुछ करें ना करें, बट Full Moon में, और दान की भी कोई लिमिट या अपर लिमिट नहीं है, जो आपका मन है, जितना आप कर सकते हैं, जहाँ पे आप कर सकते हैं, जहाँ से आपको शांति मिलती है, Full Moon पे आपको दान ज़रूर करना है, ठीक है। तो एक तो शेयरिंग की एनर्जी बहुत अच्छी आ रही है, आपको बता दिया है, लाइफ में अभी इन पाँच दिनों में कोई स्ट्रॉन्ग डिसीज़न नहीं लेना है, आगे बढ़ना है, पॉजिटिव सोचना है। पाँच दिनों में सिर्फ manifestation करना है, पास्ट की चीज़ें याद आएंगी, बिल्कुल भी नहीं जाना है और अपने इम्पॉर्टेंट डिसीज़न इन पाँच दिनों में नहीं लेने हैं। तो ठीक है, एक यूनिवर्स का गाइडेंस ले लेते हैं आपके लिए, क्या कह रहे हैं वो इन पाँच दिनों के लिए। Full Moon क्या बदलेगा आपकी लाइफ में? वाह, the hermit. Best time हमेशा ऑब्वियसली मेडिटेशन का बेस्ट टाइम होता है, तो आप अपने साथ टाइम स्पेंड करें, है ना। मेडिटेशन से मतलब जो लोग आँख बंद करके मेडिटेशन नहीं करना चाहते हैं, अपने टाइम स्पेंड साथ टाइम स्पेंड करें, है ना। अपने आप को निखारने में, अपने आप की आंतरिक शक्ति, अपने आप की स्पिरिचुअल जर्नी को बढ़ाने में आगे अगर आप काम करेंगे इस टाइम पे तो ये आपके लिए बेस्ट रहेगा, है ना। स्पिरिचुअल मेंटोर आपको मिल सकते हैं, आप सेल्फ डिस्कवर कर सकते हैं। यहाँ पे कोई ऐसा व्यक्ति आपको गुरु या आ, आपको कोई टीचर या आपको कोई ऐसा आगे मिल सकता है जो आपको प्रोग्रेस करे, है ना, जो आपको आगे बढ़ाने में हेल्प करे। तो आप सेल्फ डिस्कवरी भी ज़रूर कीजिए, ठीक है। आ, पूजा पाठ में ज़रूर ध्यान लगाइए, पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं मेडिटेट ज़रूर कीजिए, अपने आप को हील ज़रूर कीजिए, अपने अंदर का जो दुख है, तकलीफ़ है, तड़प है, उससे बाहर निकलिए। अपनी सोल को, है ना, आपकी जो सोल है उसको प्योर बनाइए। सोल को आप जितना प्योर बनाएंगे, सोल के साथ जितना वर्क करेंगे, इन पाँच दिनों में आपके रिजल्ट जीवन में उतने ही अच्छे आएंगे, है ना। आ, सीकर बनिए, है ना। जितना आप सीखने की कोशिश करेंगे, जितना आप जानने की कोशिश करेंगे, उतना आपके लिए ये टाइम फ्रूटफुल रहेगा और कुछ एडवेंचरस भी आपकी लाइफ में ज़रूर होगा ना। तो इस Full Moon के पोर्टल पे क्या आपको करना है, क्या नहीं करना है, शेयरिंग ज़रूर करनी है, दान ज़रूर देना है, पास्ट की चीज़ों को बिल्कुल भी याद नहीं करना है। तो आप इन सब चीज़ों को अपनी लाइफ में अप्लाई करेंगे तो देखेंगे अगले टू थ्री मंथ्स आपकी लाइफ में बहुत अच्छे जाने वाले हैं। और यहाँ कुछ लोगों को बता दूं, अगर इन्होंने बिल्कुल अपोजिट कर दिया, अपनी ज़बान पे कंट्रोल नहीं रखा, अपनी भाषा पे कंट्रोल नहीं रखा, झूठी कमिटमेंट कर दी, रॉन्ग कमिटमेंट है, है ना, या किसी से आपने पहले झूठ बोल रखा है। देखिए हम कहते हैं ना कोई नहीं देखता लेकिन ईश्वर देखता है, तो यही जब पोर्टल ओपन होते हैं ना और जब हमारी फीलिंग्स बिल्कुल हाई होती हैं तब हमें उनका रिस्पॉन्स पता नहीं चलता, बट एग्जैक्टली हमारे साथ वो घट रहा होता है। तो अगर आपने कोई ऐसी एक्टिविटी कर रखी है तो बेस्ट वे है कि मैनिफेस्ट भी कीजिए और थोड़ा सा अपने आप को उस चीज़ से निकालने के लिए जिसके साथ भी आपने किया है उसको सॉरी बोलिए, आगे बढ़िए, चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कीजिए। रिजिड होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप रियलिटी जानते हैं कि आपने गलत किया है। अगर आप जितना रिजिड होंगे उतना अलोननेस की एनर्जी में जाएंगे, उतना आपकी पावर कम होती जाएगी और फिर बाद में आप अपने आप से ये क्वेश्चन करेंगे कि मैंने क्यों इतना, आ, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, जबकि आप रियलिटी जानते होंगे कि आपके साथ ऐसा क्यों हुआ है, क्या प्रॉब्लम रही है इन चीज़ों में, ठीक है। तो हर्मिट की एनर्जी को लेके आइए, शेयरिंग की एनर्जी को लेके आइए। Full Moon आपकी लाइफ में बहुत पॉजिटिव रहे, आपकी लाइफ में बदलाव लेके आए, आपका जीवन अच्छा चले। आ, इसी के साथ गॉड ब्लेस you. Reading चाहिए तो नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।